Hi friends, I am Deepak Thigale from KrushnaElectronics. दोस्तों ये 29 इंच का सेट है जो कि डेड पोजीशन में मेरे पास आया हुआ है। और इस टीवी के ऊपर जिस किसने भी पहले मैकेनिक ने काम किया था उसने इसका पावर सप्लाई बाईपास करके यूनिवर्सल पावर सप्लाई लगाया हुआ है, जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, ये यूनिवर्सल पावर सप्लाई लगाया हुआ है जो कि ये ख़राब हो चुका था, ये वाला। तो मैंने ये नया मॉडल लगाया हुआ है अभी। तो ये लगाने के बाद मैंने चेक करने के बाद इसका जो आउटपुट का transistor है वो भी ख़राब हो चुका था, जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो आप ये देखिए। तो दोस्तों मैंने ये transistor उल्टा करके लगाया है, जिसका नंबर है 6810। और जो पहला इसकी जगह पे जो पहला transistor था वो उसका नंबर था 2090 या 2060 आता है, लेकिन वो मेरे पास अवेलेबल नहीं था, इसलिए मैंने उसका इक्विवेलेंट लगा दिया, जिसका नंबर था 6810। उसकी जगह पे आप two three zero, two three one zero या 6810, ये दोनों में से कौन सा भी आप लगा सकते हैं, लेकिन वहाँ पे जगह नहीं थी। आप देख सकते हैं यहाँ पे ड्राइवर ट्रांसफार्मर था, इसकी वजह से वो बैठ नहीं रहा था, इसलिए मैंने उसको उल्टा लगा के नीचे से वायर शोल्डर करके इसके कलेक्टर बेस एमिटर को जोड़ दिया है। तो ये एक बात हो गई। और मैं आपको कुछ बातें universal power supply 29 इंच को कैसे लगाते हैं इसके बारे में बताना चाहता हूँ। आपको तो मॉडल पता ही होगा कि इस तरह का मॉडल आता है। आप खोल के देखोगे इसको तो इसके साथ में ये सिलिकॉन पेपर आता है। दोस्तों ये सिलिकॉन पेपर लगाना बहुत ज़रूरी है। ये क्या काम करता है सिलिकॉन पेपर, ये देखिए, ये हीट सिंक और पावर सप्लाई के बीच में लगाते हैं। तो इसकी वजह से एक तो इसका हीट प्रॉपर पास होता है, इसकी वजह से ये मॉसफेट ज़्यादा हीट नहीं होता। और दूसरी बात ये है कि ये जो मॉसफेट होता है इसके पीछे ये मेटल की लेयर होती है, तो ये मेटल की लेयर किसी भी कंडीशन में इस हीट सिंक को टच नहीं होनी चाहिए। अगर ये टच हो गई तो ये मॉसफेट ख़राब हो जाता है।
इसकी वजह से ये सिलिकॉन पेपर लगाना बहुत ज़रूरी है। आप ये बात ध्यान में रखिएगा। हालांकि बहुत लोग मैकेनिक्स लोगों को ये बातें पता होती है, कुछ मैकेनिक्स लोग को पता नहीं होगी, इसलिए मैंने ये बात बताई है। और दूसरी चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये यूनिवर्सल मॉडल कैसे लगाते हैं, इसके बारे में भी बताना चाहता हूँ मैं आपको। आपको चासी उल्टा करके बताता हूँ मैं। तो आप देखिए, मैंने ये चासी इसकी उल्टी की हुई है। तो इस चासी का नंबर है C W six two A. दोस्तों, एल जी के हर चासी के ऊपर पीछे से और आगे से दो प्रिंट रहते हैं, दोनों के ऊपर चासी नंबर और मॉडल नंबर लिखा हुआ होता है। अगर आपको कुछ भी दिक्कत आती है तो अगर, अगर आप इसको इस चासी नंबर को गूगल पे डालोगे तो उसकी डिटेल्स आपको मिल जाएगी कि इसमें कौन सा ई एस टी लगाया हुआ है। अगर ई एस टी का नंबर आपको मालूम नहीं रहेगा या उसका स्टिकर निकल गया होगा तो आप उससे पता कर सकते हैं कि उसमें कौन सा नंबर था ई एस टी का। बाद में जो अगर आपका पावर सप्लाई का एस टी आर है, अगर वो जल गया होगा, उसका नंबर आपको पता नहीं होगा, या आउटपुट का ट्रांजिस्टर <clears throat> पूरे तरह से जल गया होगा, आपको पता नहीं होगा, तो ये आप सारे नंबर आप निकाल सकते हो। उसके बाद आपको जो पिन वोल्टेजेस है वो भी आपको पता चल जाएंगे। तो आप कभी भी आपको ये दिक्कत आती है तो आप चासी नंबर गूगल पे डाल दीजिएगा तो आपको सब पता चल जाएगा। अभी आप हम आते हैं यूनिवर्सल पावर सप्लाई के ऊपर। दोस्तों, यूनिवर्सल पावर और सप्लाई में मैं इसको निकलता हूँ। तीन वायर होते हैं, ब्लैक, रेड और ग्रीन। तो मैं आपको पहले ये रेड वायर के बारे में बताता हूँ। दोस्तों, ये रेड वायर जो पावर सप्लाई का एस टी आर होता है, उसका जो पावर सप्लाई का पिन होता है, दोस्तों ये पावर सप्लाई का पिन है, यहाँ पे यहाँ पे रेड वायर लगाना है। और दोस्तों ध्यान में रखना है कि ये red wire main filter capacitor दोस्तों, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। ये जो रेड वायर मैंने यहाँ पे लगाई है तो इस मेन फ़िल्टर कैपेसिटर से ही इसको सप्लाई आती है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि ये मेन फ़िल्टर कैपेसिटर का ये पॉजिटिव पिन है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे साइन भी है देखो पॉजिटिव का। तो ये पॉजिटिव पिन का सप्लाई यहाँ से होके यहाँ पे आता है चॉपर ट्रांसफार्मर के इस पिन पे आता है और इस वाइंडिंग के थ्रू यहाँ पे आके यहाँ से होके इस पिन पे आता है। तो आपको ये ध्यान रखना रखना बहुत ज़रूरी है कि इस फ़िल्टर से जो सप्लाई आता है, मेन फ़िल्टर से जो सप्लाई वाइंडिंग के थ्रू जिस पिन के ऊपर आता है एस टी आर के, उसी पिन पे आपको ये रेड वाली वायर लगानी है। बाकी किसी जगह पे भी ये वायर नहीं लगानी है तो आपका ये universal power supply काम नहीं करेगा। और दूसरी इसकी जो ब्लैक वायर है, ये कैपेसिटर के नेगेटिव पॉइंट पे आप कहीं पे भी लगा दो। ये नेगेटिव पॉइंट पे मेन फ़िल्टर के कैपेसिटर पे लगाया तो भी ये यूनिवर्सल पावर सप्लाई काम करेगा। लेकिन सिर्फ आपको ये बात ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है कि ये रेड वायर जिस वाइंडिंग थ्रू सप्लाई आता है उसी के ऊपर ही आपको लगानी है। तो ये मोस्टली मतलब हंड्रेड परसेंट ये एस टी आर के जो मेन पावर की पिन होती है जिस पे सप्लाई आता है तीन सौ वोल्ट, उसी के ऊपर लगानी है आपको, ये ध्यान में रखना। और एक बात बताना चाहता हूँ मैं आपको, ये जो universal power supply है इसको जो 21 इंच के जो टीवी होते हैं या मतलब फोर्टीन इंच के रहेंगे, 21 इंच के रहेंगे, तो उसको हम 110 वोल्ट सेट करते हैं इस वाले प्रीसेट थ्रू, जो कि मैं आपको टीवी का चालू करके दिखा दूंगा। तो इस पिन, इस प्रीसेट से हम वोल्टेज सेट करते हैं तो आपको वो 110 नहीं रखना है, बल्कि 110 से ज़्यादा सप्लाई रखना है। तो वो सप्लाई कम से कम 115 वोल्ट और 120 वोल्ट के बीच में रखना है। अगर आप 115 से 120 के बीच में रख के अगर आपका पिक्चर सही आता है तो आपका वोल्टेज बिल्कुल सही है। अगर आपका पिक्चर छोटा हो जाता है, मतलब विड्थ में हाइट में कम हो जाता है, तो आपका, आपको ये वोल्टेज थोड़ा सा बढ़ाना होगा, जो कि आपकी विड्थ और हाइट एडजस्ट हो जाए। आपको ये ध्यान में रखना है। तो मैं आपको वो दिखा दूंगा कि वोल्टेज कैसे सेट करते हैं। ठीक है, ये दो बातें मुझे बतानी थी। एक तो <clears throat> आपको ये universal power supply लगाना है, और, और एक बात बतानी है मुझे universal power supply के बारे में। ये universal power supply डेढ़ सौ वाट का होता है।
तो इसकी कैपेसिटी अच्छी रहती है तो ये अच्छा काम करता है। तो दोस्तों ये universal power supply डेढ़ सौ वैट तक काम करता है। इसकी कैपेसिटी डेढ़ सौ वैट रहती है। तो इस पावर सप्लाई को 29 इंच के टीवी को ये बिल्कुल आसानी से चलता है, तो उसमें कुछ दिक्कत नहीं आती है। और और एक बात बताना चाहता हूँ, जब आप ये universal power supply लगाते हो तो उसके बाद ये जो मेन फिल्टर कैपेसिटर है उसके बाद का जो भी सर्किट है वो किसी काम का नहीं रहता। इसमें से आप सारे कंपोनेंट आप निकाल भी दोगे तो भी आपका ये पावर मतलब आपको यहाँ पे वन टेन सप्लाई यहाँ पे इस कैपेसिटर पे या इस कॉइल पे आपको बिल्कुल मिल जाएगा। तो आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है कि universal power supply का जो वोल्टेज है वो 115 से 120 के बीच में रहनी चाहिए, या अगर विड्थ और हाइट कम हो जाती है तो आप उसके हिसाब से अपना वोल्टेज सेट कीजिए, कम ज़्यादा कीजिए, तो आपका आगे का स्क्रीन सेट हो जाएगा। तो दोस्तों मैं अभी आपको सेट ऑन करके हम इसकी सप्लाई एडजस्ट करेंगे और देखते हैं कि सेट ऑन होता है कि नहीं। तो चलो दोस्तों हम सेट ऑन करते हैं। तो मैंने अभी इसको पावर दे दिया है और सेट ऑन हो गया। सेट ऑन होने का मतलब ई एस टी का जो हल्का सा आवाज़ आता है वो आ गया है, इसका मतलब सेट ऑन हो गया है। अभी हम वोल्टेज देखते हैं। तो ये वाले कॉइल पे हमें वोल्टेज चेक करना है और इसका ग्राउंड मैंने यहाँ पे पिक्चर ट्यूब को दे दिया है। और इसको 200 वोल्टेज पे सेट करना है मीटर को, और इस वाले कॉइल पे हमें चेक करना है। तो देखो दोस्तों इसको वन ज़ीरो एट मतलब 108 वोल्ट है जो कि हमें बढ़ानी है। तो इस वोल्टेज को बढ़ाने के लिए हम ये प्रीसेट से उसका वोल्टेज बढ़ा देंगे। तो दोस्तों हम इसकी वोल्टेज सेट करते हैं। पहले इसके ऊपर दोस्तों universal power supply का वोल्टेज सेट करने के लिए और एक तरीका है उनतीस इंच के लिए। आ, मैंने पहले तो बताया ये कि कैसे वोल्टेज सेट करते हैं, लेकिन अभी और एक तरीका है कि हम जब सेट ऑन करते हैं पूरा और उसको जो हमें डिस्प्ले पे वोल्टेज शो करता है, तो अभी मैंने जो वोल्टेज सेट किया था 112 वोल्ट सेट किया है। तो 112 वोल्ट सेट करने पे जब हम वीडियो की पिन जोड़ते हैं, ये वाली, जब हम इसको वीडियो का सिग्नल दे देते हैं, तब ये देखिए ये सामने उसका पिक्चर आया हुआ है। पिक्चर आने के बाद मतलब पूरा लोड देने के बाद इसका वोल्टेज लो हो जाता है, मतलब लोड देने के बाद ये वोल्टेज कम हो जाता है और जो पिक्चर जो आता है सामने वो भी विड्थ में कम हो जाता है। तो तब आपको ये वोल्टेज सेट करना है आपके हिसाब से। आपको सामने देखना है कि स्क्रीन पूरी तरह से हाइट विड्थ में एडजस्ट हो रही है कि नहीं, उसका ब्राइटनेस एडजस्ट हो रहा है कि नहीं, उस हिसाब से हमें ये प्रीसेट घुमाना है। तो चलो हम देख करते हैं अभी वोल्टेज सेट करके मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए स्क्रीन पे आप कम ज़्यादा हो रहा है। तो अभी ये मैंने विड्थ इसकी सेट की है। तो पूरा लोड देने के बाद हमें 113 वोल्ट मैंने सेट किया है। अभी देखते हैं उसका हाइट और विड्थ मैच हुआ है कि नहीं, मैं अभी आपको दिखाता हूँ स्क्रीन पे।
तो दोस्तों देखिए अभी इसका विड्थ बराबर एडजस्ट हुआ है और इसका हाइट भी पूरा एडजस्ट हुआ है और ब्राइटनेस भी इसका सही है। तो अभी मैं ये 113 पे ही पूरा लोड देने के बाद सेट करता हूँ। जब हम इसका वीडियो का पिन निकाल देंगे, मतलब इसका लोड कम कर देंगे थोड़ा, तो इसका वोल्टेज आता है 116। तो ये अभी सही वोल्टेज मैंने सेट किया हुआ है। अभी आप अपने हिसाब से जे जैसा मॉडल रहेगा, अलग-अलग मॉडल रहेंगे, तो उसके लिए एक दो वोल्ट इधर उधर हो जाता है, तो वो आपको सामने स्क्रीन देख के आपको वोल्टेज एडजस्ट करना है, ये बात ध्यान में रखो। अभी ये एल जी का 29 इंच का सेट जो है, ये बिल्कुल तरीके से मैंने वोल्टेज के साथ सेट किया हुआ है। ये देखिए 115 वोल्टेज मैंने सेट किया है। 115 वोल्टेज पे मेरा पिक्चर बिल्कुल सही आ रहा है। तो मैं आपको पिक्चर भी दिखाता हूँ। आप देख सकते हो इसका हाइट तो और विड्थ, ब्राइटनेस बिल्कुल तरीके से पूरा एडजस्ट कर दिया है मैंने, और ये सेट बिल्कुल ओके हो चुका है। तो मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू.